नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपका भी है youtube चैनल और आपने उसे मोनेटाइज होने के लिए रिव्यू में भेजा था या आपका channel demonetized हो गया है और यहाँ पे लिखा आ रहा है Misleading Metadata, तो इसका क्या मीनिंग है, इस प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं और ये क्यों आ रहा है, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो यहाँ पे अगर आप अपना youtube चैनल बना रहे हो या आप अपना youtube चैनल बना के रिव्यू में भेज रहे हो और आप कोई गलती करते हो तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम आ जाएगी, या आप पहले से गलती करते आ रहे हो और आपका channel demonetized हो गया है तो भी ये प्रॉब्लम आ रही है। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये है क्या चीज़ है। तो यहाँ पे सिंपल इसका मीनिंग बता रहा है Misleading Metadata, यानी आपने जो मेटा डेटा डाला है वीडियो का वो गलत डाला है। यहाँ पे इसने रीज़न भी दिया है, using too many keywords on your content such as video description, tags और titles। तो यहाँ पे आपको शायद समझ में आया होगा, अगर नहीं आया तो मैं बता देता हूँ। तो उसका कहने का मतलब ये है कि आपने आपने बहुत ज़्यादा कीवर्ड्स अपने कंटेंट में डाल रखे हैं अपने वीडियो में, यानी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपने बहुत सारे टैग्स यूज़ कर रखे हैं जिसकी ज़रूरत नहीं है। साथ ही में टाइटल और टैग्स में भी आपने बहुत सारे बेफालतू के कीवर्ड यूज़ कर रखे हैं। अब मैं आपको समझाता हूँ क्या चीज़ है। यहाँ पे मेरे पास एक एग्जांपल है, जैसे कि यहाँ पे मैंने टाइटल लिखा है how to search emoji on WhatsApp. तो यहाँ पे मान लीजिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पे न्यू सॉन्ग। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सर्च इमोजी और न्यू सॉन्ग कहीं से कहीं तक मैच नहीं हो रहा है। यहाँ पे इसका मतलब Misleading Metadata होता है, यानी आप लिख कुछ और रहे हैं, बता कुछ और रहे हैं, तो यहाँ पे आप मिसलीड कर रहे हैं, यानी जो वीडियो में नहीं है वो बता रहे हैं, वो लिख रहे हैं, तो उसका मतलब Misleading Metadata होता है। इसकी दूसरी चीज़ भी है, एक तो टाइटल हो गया है, ये हमने टाइटल के तौर पे यूज़ किया था। अब बारी आती है डिस्क्रिप्शन की। यहाँ पे मेन प्रॉब्लम आ रही है लोगों को डिस्क्रिप्शन में, वो डिस्क्रिप्शन सही से नहीं लिख रहे हैं, जिसकी वजह से उनको ये प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पे वो डिस्क्रिप्शन कुछ ऐसे लिखते हैं, पर वरना कुछ लोग डिस्क्रिप्शन ऐसे लिखते हैं जैसे कि how to search emoji on WhatsApp, comma लगा दिया या कॉमा नहीं लगाया, तो इससे भी फ़र्क पड़ता है। तो आपको ऐसे नहीं लिखना है। आप देख सकते हैं कीवर्ड डाल रखे हैं मैंने पूरे के पूरे और कॉमा भी लगा रखा है। तो यहाँ पे आपको ऐसे कीवर्ड नहीं डालने हैं। साथ ही में आपको ऐसे कीवर्ड भी नहीं डालने हैं जिससे इसका कोई रिलेटेड ना हो, जैसे कि न्यू सॉन्ग या कुछ और, या how to make tea. तो ये इसका मतलब अभी ये कहीं से कहीं तक मैच नहीं हो रहा है, तो मिसलीड आप कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी आपको ध्यान रखना है। कई लोग क्या करते हैं, अपने डिस्क्रिप्शन में ऐसे भी टैग्स डाल देते हैं, तो ऐसे भी देखा है, तो इसकी वजह से Misleading Metadata आ जाता है। तो आप ऐसी गलती ना करें। अब शायद आपने कहीं देखा होगा किसी की वीडियोस में, किसी के चैनल पे, तो शायद वहाँ पे उन्होंने गलती कर रखी होगी, पर वो बहुत पहले की होगी, उस पर स्ट्राइक नहीं मिलेगी उसको, पर अब आप ऐसी गलती करते हो तो आपको स्ट्राइक मिल सकती है और आपका channel demonetized होगा या मोनेटाइज के लिए एक्सेप्ट होगा ही नहीं। बारी आती है टैग्स की, तो आप टैग्स में वही चीज़ें डालें जो वीडियो से रिलेटेड है, जैसे कि how to search emoji, WhatsApp पर इमोजी सर्च कैसे करें, इमोजी सर्च करने का तरीका, ये सब आपको सही तरीके से टैग्स में यूज़ करना है। कोई ऐसा वर्ड यूज़ ना करें जो वीडियो से रिलेटेड नहीं है। शायद आपको समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, कोई सवाल है तो कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।